सबसे पहले तो आप लोगों का तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहूँगी कि आप सभी ने मेरे दिन को बना दिया। हालाँकि मैं नहीं चाह रही थी कि मैं डालूँ पेज पर, बट अच्छा लगता है कि आपको अपने से बड़ों का आशीर्वाद मिले और छोटों से प्यार मिले। क्योंकि बर्थडे मैं सेलिब्रेट नहीं करती हूँ ऐसा केक कटिंग वगैरह करके, लेकिन हाँ मुझे बचपन से ही बहुत शौक़ रहा है इस चीज़ का कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग मुझे आशीर्वाद दें अपना और बर्थडे विश करें, क्योंकि एक स्पेशल दिन तो होता ही है, क्योंकि उस दिन आप इस धरती पर आए हुए होते हैं। और देखिए हर एक के लिए तय है कि वो क्या करने के लिए आया हुआ है। हालाँकि पता लगते लगते कई बार बहुत टाइम निकल जाता है, बट फिर भी मैं आप सभी लोगों का फिर से अगेन बहुत बहुत शुक्रिया अदा करना चाहूँगी, क्योंकि सच में कल का दिन थैंक्स करने में ही बीत गया, इतने सारे मैसेजेस थे। और आगे आप लोगों के साथ ऐसे ही जो भी मेरे एक्सपीरियंस हैं टेरेस पर शेयर करती रहूँगी, क्योंकि मेरा एक ही मिशन है। एक तो देखिए गार्बेज टू ग्रीन, सबको जैसे पता है जो लोग जुड़े हुए हैं कि किचन का एक भी तिनका बाहर नहीं फेंकना है गीले कचरे का। दूसरा केमिकल ज़ीरो परसेंट, मतलब मैं कहूँगी ज़ीरो ज़ीरो वन परसेंट भी आपको, पॉइंट वन परसेंट भी आपको यूज़ नहीं करना है। विदाउट केमिकल हम सब कुछ उगा सकते हैं अपने गार्डन में। और अब क्योंकि मैं कर रही हूँ पिछले तीन चार साल से प्रैक्टिस, तो अब मैं लोगों को भी चैलेंज कर सकती हूँ इस चीज़ के लिए कि आप विदाउट केमिकल भी गार्डनिंग कर सकते हैं। और हर एक पौधा, मतलब मैं ये भी चीज़ बोल सकती हूँ कि हर एक पौधा, सिर्फ आपको मिट्टी बनाना सीखना पड़ेगा कि उसकी मिट्टी कैसी है, रिक्वायरमेंट कैसी है, और उसको अगर सही आप एनवायरनमेंट दे देते हैं अपने यहाँ पर, सही वातावरण दे देते हैं, तो आपके यहाँ वो सारी चीज़ें बहुत अच्छे से ग्रो हो जाएंगी। ये मेरी सोच है। मे भी हो सकता है कुछ लोग कहेंगे कि नहीं ऐसा नहीं होता, बट ये मेरी सोच है कि मैं ऐसी जगह पर रहती हूँ जहाँ पर आपको पता है ठंड एक्सट्रीम है, बरसात तो प्रभु की कृपा से ही होती है, बट हाँ गर्मी भी अच्छी खासी पड़ती है, और उस टेम्परेचर में मेरे यहाँ सारे ही पौधे अच्छे से सर्वाइव करते हैं। कुछ कुछ गड़बड़ भी होती रहती है, बट वो मैं आपके साथ शेयर करती रहती हूँ, वो मेरी ही मिस्टेक से होती हैं। तो बस सभी लोगों से एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि आप जो भी चीज़ें डाल रहे हैं, N P K, urea, D A P, बंद कर दीजिए, क्योंकि उससे सिर्फ आपकी मिट्टी मृत बनती है, मतलब मर जाती है आपकी मिट्टी, क्योंकि मिट्टी में रहने वाले जीव ही नहीं है मिट्टी के अंदर, तो जीवन तो देखिए होगा ही नहीं उसके अंदर। तो आप करके देखिएगा, विदाउट केमिकल सब कुछ होगा। देखिए पहला उदाहरण टमाटर का, आप साइज़ देखिए, बंचेस देखिए, और ये सिर्फ किचन वेस्ट और लीव्स कंपोस्ट में उगे हुए हैं। लिक्विड के रूप में मैंने जो दिया है आपके साथ शेयर किया है, सडरस दिया है, बायो एंजाइम दिया है, और जो भी लिक्विड आप मैं बनाती हूँ वो आपके साथ शेयर करती रहती हूँ। कहते हैं गुलाब बिना केमिकल नहीं खिलता है, ये टोटली ऑर्गेनिक में खिला हुआ है, और अभी देखिए खिलेगा तब पूरे मेरे हाथ के बराबर साइज़ आएगा इसका। अभी जस्ट कली खिल रही है, और ये देखिए एक ही पौधे पर सिर्फ सिंगल ब्रांच है ये, और तीन कलियां बन रही हैं। देखिए आप, एक ही सिंगल ब्रांच है पतली सी, जो कि मैंने कटिंग से लगाई थी।
और साइज़ आप देख सकते हैं। ये अगेन मेरा दूसरा ग्राफ्टेड है जिस पे अभी खिलेगा पिंक कलर का फूल। कलियाँ देख लीजिए आप, लगातार बन रही हैं और खिल रही हैं। और ये देखिए टमाटर का एक ही पौधा है और बंच देख लीजिए आप कितने सारे हैं। सिर्फ एक बार इसका पॉट फिल किया था मैंने और उसके बाद में लगातार पंद्रह दिन में, सात दिन में दे देती हूँ मैं, देखिए डिकम्पोज़र के साथ कोई ना कोई लिक्विड मिक्स करके, नहीं तो पंद्रह दिन तो फिक्स है ही, पंद्रह दिन में तो मुझे देना ही होता है। और बाकी देखिए ये पौधे सारे डोरमेंसी में चले गए हैं, तो ये इनका मैं वेट करूँगी। कोई प्रूनिंग मत करिएगा किसी भी परमानेंट प्लांट की, क्योंकि देखिए अपराजिता भी परमानेंट ही प्लांट है, ये सालों साल आपके गार्डन में रह सकता है। सिर्फ आपको ध्यान रखना होता है जब ठंड का मौसम आए इसको एज इट इज़ छोड़ दीजिए, पानी कम कर दीजिए, क्योंकि इवोपरेशन होता ही नहीं है जब प्लांट्स पे लीव्स नहीं रहती हैं, तो आप छोड़ दीजिएगा। उसके बाद जैसे ही इसके लिए सही मौसम आएगा, इसमें फुटाव शुरू हो जाएगा, तो आप प्रूनिंग करिएगा, रूट फिलिंग करिएगा और आने वाले पूरी गर्मियों के सीज़न के लिए अपराजिता आपके यहाँ रेडी हो जाएगा। बस आपने क्या ध्यान रखना है पानी का, और क्योंकि पानी ऑब्वियस सी बात है, ये देखिए इसमें हफ्ते भर पहले पानी डाला था और गीली कंडीशन देखिए प्लांट की, प्लांट एकदम डोरमेंसी में जा चुका है, क्योंकि हमारे यहाँ टेम्परेचर सात डिग्री दिखा रहा है आज रात का। तो सात का मतलब है मेरे टेरेस पे तो और भी कम होगा, क्योंकि इतना सारा प्लांट रखा हुआ है ना, तो टेम्परेचर और डाउन चला जाता है। तो सोचिए क्या कंडीशन होगी। तो ये पौधा ऐसा है जो समर में बहुत अच्छे से फ्लावरिंग करता है, या बी बीस से ऊपर ऊपर जब टेम्परेचर होता है तो ठीक रहता है, उससे डाउन जैसे ही जाना शुरू होता है इसकी कंडीशन ख़राब हो जाती है। तो आपने कुछ नहीं करना है। अगेन अगर आप नॉर्थ इंडिया में रहते हैं तो इसे शांति से रहने दीजिए। ओवर वाटरिंग की तो हंड्रेड परसेंट रूट रॉटिंग हो जाएगा और आपका पौधा मर जाएगा। सेम देखिए चांदनी का क्या हाल हो रहा है। और हाँ, एक गलती मत करिएगा, हार्ड प्रूनिंग करने की गलती मत करिएगा, क्योंकि देखिए ठंड में वैसे ही पौधा जद्दोजहद कर रहा है अपने आप को बचाने के लिए, आ, मतलब संघर्ष कर रहा है, और अगर आपने उसकी हार्ड प्रूनिंग कर दी तो मे भी हो सकता है वो शॉक में चला जाए और गड़बड़ हो जाए। तो हार्ड प्रूनिंग भी मत करिएगा, सिर्फ आपने इंतज़ार करना है वसंत आने का। उसके बाद पूरे गार्डन में आप प्रूनिंग करिएगा, रूट फिलिंग करिएगा, पॉट्स को चेंज करिएगा, बस फिर आपके यहाँ सारी चीज़ें बहुत अच्छे से होंगी। तो अगेन बहुत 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 धन्यवाद दिल से सभी का, क्योंकि आपका सपोर्ट और साथ ही है जो कि मेरे मैसेज को आगे तक पहुंचा रहा है और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक आ, मैं उस मैसेज को पहुंचा पा रही हूं कि आप अपने गार्डन से केमिकल को उठाकर फेंक दीजिए। Thank you for watching and अपना आशीर्वाद और प्यार हमेशा बनाए रखिएगा।